नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको जनधन खाता धारकों को सरकार की तरफ से फ्री में मिलने वाले दस हजार रुपए की जानकारी देने वाले हैं कि अगर आपका भी एक जनधन खाता है तो आप किस तरह से सरकार से दस हजार रुपए बिल्कुल फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो में हम आपको यह भी जानकारी देंगे, अगर आपका जनधन खाता नहीं है तो आप किस तरह से कहां पर जाकर के अपना जनधन खाता खुलवा सकते हैं और सरकार की इस योजना से लाभान्वित हो सकते हैं, यानी आप भी फ्री में दस हजार रुपए प्राप्त कर सकते हैं। तो चाहे आपका जनधन खाता हो तो आपको कैसे दस हजार रुपए मिलेंगे, अगर आपका जनधन खाता नहीं है तो आप किस तरह से खुलवा करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इसी वीडियो में देने वाले हैं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस channel A to Z banking information को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana विश्व की अकेली ऐसी योजना है जिसके माध्यम से इतनी बड़ी संख्या में खाते खोले जा चुके हैं। यानी अब तक अगर हम बात करें, इस योजना का जो शुभारंभ किया गया था 15 अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री जी ने यानी मोदी जी ने इस योजना का शुभारंभ किया था। तब से अब तक 55 करोड़ से अधिक बैंक खाते खोले जा चुके हैं। दोस्तों बहुत बड़ा नंबर होता है, 55 करोड़ का मतलब है कि अपने देश की लगभग आधी आबादी अभी तक बिना बैंक खाते के थी। अभी तक उन लोगों के बैंक खाते नहीं थे जो लोग बैंक जाने से डरते थे, गरीब थे, कमजोर वर्ग के लोग थे या गैर पढ़े लिखे लोग थे, उन लोगों के बैंक खाते नहीं थे। तो उन लोगों को अगर सरकार कोई लाभ भेजना चाहती थी तो उन लोगों को बेनिफिट नहीं मिल पाता था, क्योंकि वहां पर बीच में जो बिचौलिए थे वो ही उसका अपना बंदरबाट कर लेते थे। तो जो व्यक्ति वास्तविक यहाँ पर लाभ के लिए जरूरी होता था उसको उसका लाभ नहीं मिल पाता था। इसलिए बहुत बड़ी उपलब्धि है सरकार के लिए भी और खाता धारकों के लिए भी, यानी जो देश के नागरिक हैं उनके लिए भी बहुत बड़ी उपलब्धि है कि आज की डेट में सभी का एक बैंक खाता हो चुका है। अब कोई भी बैंक जाने से डरता नहीं है, चाहे वो गैर पढ़ा लिखा हो, चाहे वो कमजोर हो, गरीब हो, सबका एक बैंक खाता है। सरकार ने फ्री में जनधन खाते खोल दिए हैं। और दोस्तों इसके चार पांच ऐसे बेनिफिट होते हैं जनधन खाते के जो आपको सिर्फ और सिर्फ जनधन खाते में ही मिलते हैं, अन्य आपकी, आपको किसी भी खाते में वो बेनिफिट नहीं दिए जाते हैं। अगर हम उन बेनिफिट को आपको गिनाएंगे कि कौन-कौन से फायदे मिलते हैं जो सिर्फ आपको जनधन खाते में मिलते हैं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इस topic पर मैं पहले ही दो तीन वीडियो बना चुका हूं, आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो वहां पर आप देख लीजिएगा कि जनधन खाते के क्या-क्या फायदे होते हैं। आपको अन्य किसी खाते में वो फायदे नहीं दिए जाते हैं, सिर्फ आपको सरकार के द्वारा जनधन खाते में ही वो फायदे दिए जाते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन अकाउंट होता है जनधन खाता। इसमें आपको कोई भी मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं करना होता है, आपको किसी तरह के कोई चार्जेस नहीं देने होते हैं, आप इसको बिल्कुल निःशुल्क यूज कर सकते हैं। तो जो गरीब लोग थे, कमजोर वर्ग के लोग थे, पढ़े लिखे लोग नहीं थे, वो लोग भी बैंक में जाते हैं, अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा वो अपने उस जनधन खाते में डालते हैं जिन, जिसका उन्हें ब्याज भी मिलता है। यानी जो ब्याज यहाँ पर सामान्य बचत खातों में दिया जाता है वही ब्याज जनधन खाता धारकों को भी दिया जाता है। तो वो अपनी जो भी सेविंग करते हैं उस पर उन्हें सरकार की तरफ से ब्याज भी दिया जाता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं जिस मेन topic के लिए हम वीडियो बना रहे हैं कि आपको दस हजार रुपए जनधन खाते में फ्री में कैसे मिल सकते हैं, उसका क्या प्रोसेस होता है, आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं उसका एक प्रोसेस होता है कि आपको अपनी ब्रांच जाना है, जहां पर आपका भी जनधन खाता है वहां पर आपको जाना है, ब्रांच मैनेजर से आपको पीएमजेडीवाई ओडी स्कीम का एक फॉर्म मांग लेना है। दोस्तों पीएमजेडीवाई ओडी का मतलब होता है प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana ओवरड्राफ्ट योजना। अब दोस्तों इसका एक सिंगल पेज का फॉर्म होता है, इसमें आपको अपना एक फोटो लगाना है, इसमें आपको अपनी सामान्य सी डिटेल भर देनी है, जैसे नाम, पता, पिता का नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, अपना आधार नंबर, ये सारी जरूरी जानकारियां यहाँ पर लिख देनी है और ये फॉर्म आपको ब्रांच में जमा कर देना है। अब दोस्तों ब्रांच मैनेजर आपके खाते का औसत बैलेंस देखेंगे, पिछले छह महीने में आपने किस तरह से अपने खाते में लेन देन किया है, उसी हिसाब से आपके खाते में पीएमजेडीवाई ओडी को इनेबल कर दिया जाएगा। यानी जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है ये आपके उस जनधन खाते में इनेबल कर दी जाएगी। अब आप इसका लाभ ले सकते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की हम बात कर लेते हैं कि कौन से लोग इसके लिए पात्र होते हैं। तो यहाँ पर परिवार का कोई एक ही सदस्य इस योजना का लाभ ले सकता है, यानी दस हजार रुपए प्राप्त कर सकता है पीएमजेडीवाई ओडी स्कीम के माध्यम से। यानी अगर पति पत्नी है तो उनमें से कोई एक लाभ प्राप्त कर सकता है। महिलाओं को यहाँ पर वरीयता दी जाएगी। तो अगर पति पत्नी में से दोनों लोगों का जनधन खाता है तो अगर पत्नी आवेदन करेगी और पति आवेदन करेगा तो पत्नी को यहाँ पर उनके खाते में यह फैसिलिटी इनेबल कर दी जाएगी। दूसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एज अठारह साल से ऊपर होनी चाहिए। तीसरी चीज है उनका बैंक खाता जो है वो आधार से लिंक होना चाहिए, यानी डीबीटी इनेबल होना चाहिए। और जो चौथी शर्त है वो ये है कि एक जनधन खाता होना चाहिए। बस दोस्तों इतनी सी शर्तें होती हैं अगर आप इन शर्तों को पूरा करते हैं। और हाँ, एक पांचवी शर्त भी होती है कि आपका जो जनधन खाता है वो कम से कम छह माह पुराना होना चाहिए, यानी छह माह आप उस खाते को ऑपरेट कर चुके हों तभी आपको आपके खाते में पीएमजेडीवाई ओडी फैसिलिटी को एनेबल किया जाएगा। अब दोस्तों जैसे ही ये शर्तें आप पूरी करते हैं, आप सिंगल पेज का फॉर्म भर के ब्रांच मैनेजर को देंगे, वो आपके खाते का औसत बैलेंस देखेंगे, आपको देखेंगे किस तरह से आपने लेन देन किया है अपने खाते में, उस हिसाब से वो आपके खाते में मैक्सिमम टेन थाउजेंड की जो ओडी होती है, जो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी होती है, उसे इनेबल कर देंगे। अब आपके खाते में जब भी पैसा ना हो, यानी आपके खाते का बैलेंस जब जीरो हो जाए, तब भी आप देख पाएंगे कि आपके खाते में आपको दिखता रहेगा कि दस हजार रुपए की क्रेडिट फैसिलिटी आपको दी गई है, यानी ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी आपको दस हजार रुपए की दी गई है, तो आप दस हजार रुपए कभी भी निकाल सकते हैं। यानी आपके खाते का बैलेंस जब भी शून्य हो जाए तब भी आप दस हजार रुपए तक निकाल सकते हैं। अब दोस्तों जरूरी नहीं कि आप पूरे दस हजार निकालिए, आपको दो हजार का काम है तो सिर्फ दो हजार निकालिए, आपको दस हजार का काम है तो दस हजार भी निकाल सकते हैं। अब दोस्तों इसमें आप चाहे चेक के माध्यम से निकालिए, आप बैंक जाकर के विड्रॉल के माध्यम से निकालिए, एटीएम के माध्यम से निकालिए, एईपीएस के माध्यम से निकालिए, यूपीआई के माध्यम से ट्रांसफर करिए, आपको सभी विकल्प यहां पर दिए जाते हैं। यानी जिस तरह से पैसा आपके सेविंग अकाउंट में पड़ा रहता है, सेम उसी तरह से ये ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का भी पैसा आपके सेविंग अकाउंट में पड़ा रहेगा। आपका जिस तरह से मर्जी आप उस तरह से उस पैसे का यूज कर सकते हैं।
अब दोस्तों बात आती है इस पैसे को क्या रिटर्न करना है, तो जी हाँ दोस्तों, इस पैसे को आपको वापस करना होगा। सरकार का कहना है कि यहाँ पर हम एक आपको छोटा सा लोन दे रहे हैं, ये ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है, इसमें आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं लिए जाते हैं, इसमें आपसे कोई गारंटर नहीं लिया जाता है, कुछ भी नहीं लिया जाता है। बस आपके खाते में यहाँ पर ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी इनेबल कर दी जाती है। आपका कोई छोटा मोटा काम है, कहीं रुक रहा है, आपकी कोई इमरजेंसी है, आप वहां पर पैसा निकाल करके उस काम को कर सकते हैं। उसके बाद अगर ये पैसा आप 30 दिन के अंदर वापस कर देते हैं बैंक खाते में अपने, तो फिर दोस्तों यहाँ पर आपको एक रुपए का भी चार्ज नहीं देना है, एक रुपए का भी इंटरेस्ट नहीं देना है, कोई शुल्क आपको नहीं देना है। यानी दस हजार आपने लिया था और आप तीस दिन के अंदर पैसे को वापस कर रहे हैं तो पूरा का पूरा दस हजार आप वापस कर दीजिए, आपके ऊपर एक पैसे का भी चार्ज या इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप ये पैसा आप तीस दिन से ज्यादा रखते हैं तो आपको एक प्रतिशत मासिक ब्याज यहां पर देना होगा, यानी एक प्रतिशत प्रतिमाह ब्याज आपको इस पैसे पर देना होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग इस पीएमजेडीवाई ओडी स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। वहीं अगर आपका जनधन खाता नहीं है तो आपको किस तरह से लाभ मिल सकता है, तो दोस्तों आप पूरे देश में जो भी बैंकों के बैंक मित्र हैं, आप किसी भी बैंक के बैंक मित्र के पास चले जाएंगे, उनके पास जो आधार से खाता खोला जाता है वो दोस्तों पीएमजेडीवाई का ही खाता होता है। आपको उनसे बोलना ही नहीं है कि हमारा जनधन खाता खोल दीजिए। अगर आप उनके मशीन पर अंगूठा रख करके, उनकी डिवाइस पर अपना फिंगर दे करके अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपका जनधन खाता ही होगा और आपको भविष्य में सभी जनधन खाते के फायदे उसी खाते में मिलने लगेंगे। तो अगर आपका खाता नहीं है तो आप देश के किसी भी बैंक के बैंक मित्र के पास जाकर के अपना खाता खुलवा लीजिए। बैंक में जाएंगे तो वहां जनधन खाता नहीं खुलेगा, लेकिन किसी भी बैंक मित्र के पास जाकर के आप अगर सेविंग अकाउंट खुलवाएंगे तो वो जनधन खाता ही होगा। तो आपका जैसे ही खाता छह माह पुराना हो जाए, मैंने जो प्रक्रिया बताई है इस प्रक्रिया को अपना करके आप भी पीएमजेडीवाई ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे इस channel A to Z banking information को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग topic के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।